मैं यही कहना चाहता हूं आप लोगों को कि अगर आप समाई करते हो अगर आप प्रतिकर्मन करते हो तो आप एक बात का जुरूद ध्यान रखना कि बोल चाल अगर बंद है कोई तुम्हेरी नजरों में खटक रहा है किसी को देखकर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है और उसके बावजूद भी आप प्रतिकर्मन कर रहे हो तो आप अपने अंतर मन से एक सवाल जरूर पूछना कि तू कहीं धोंग तो नहीं कर रहा है तू कहीं पाखंड तो नह कर रहा है तो केवल धार्मिक क्रिया तो नहीं कर रहा है तू कहीं अपने आचार से धर्म को लज्जित तो नहीं कर रहा है तेरे अंदर महावीर और क्रोध दोनों एक साथ नहीं रह सकते या तुम्हारी बात बोलू कि तुम्हारे अंदर महासती चंदन बाला और आग की च अगर चिनगारी है तो समझो महासती चंदन बाला गई हां गई फिर करते रहो मिच्छामी दुकडम बंद कमरे में और सामने वो आ जाये तू क्यों आयो तेरी सकल देखनी नहीं यानी बैठना मिच्छामी दुकडम एक कमाल की बात है यह कौन सी मिच्छामी दुकडम है भई आपको सोचना होगा कि धर्म को कहीं आप धोंग तो नहीं बना रहे धर्म हमें धंग से जीना सिखाता है क्या बोला मैंने धर्म हमें धंग से जीना सिखाता है धर्म हमें कभी धोंगी नहीं बनाता आप यह देखिए आप जो द्रव्य समाइक छेत्र समाइक काल समाइक करत भाव समाइक के लिए, भाव समाइक के लिए आप ये तीन समाइक करते हो, अगर भाव समाइक नहीं आई, तो इसको हम नकली समाइक कहते हैं, कौन सी, नकली, मैं ये नहीं कहता, कि जी भाव समाइक तो होती नहीं, चलो नकली भी छोड़ दो, मैं ये नहीं कह रहा हूं, करते करते रो। कभी नकली करते कर्ते असली हो जाए। पर जल्दी करना। मरने से पाधिक मख़ा जरूर कर लेना। रम्मिनीक मुनीजी के जीवन उपयोगी अन्मोन सुत्रों का प्रसारण रम्मिनीक वानी जरूर देखे प्रसाराण निया कुछ May